ये भगवाल, कोई इस पंक्य का आफ कराओ, मैं घूम रहा हूँ, अरे, कोई बचाओ, अरे, कोई बचाओ मुझे अरे उन्हों लोग कहीं के, ये फैन नहीं है, ये विड मिल है, इससे बिजली बनती है विजय जहां कहीं भी रहता है, वहां विजय ही विजय है अच्छा, इसलिए शायद तुम्हें कोलेज से निकाल दिया गया अरे यो गधो, वहां क्यों चड़ है हो, वह विड मिल है हलो दोस्तों, मैं विजय इंदर कमबोज, हिंदी अन्ट पंजाबी वोइस और आटिस्ट, नई दिल्ली से और अभी ये लाइव सेशन है, रिकॉर्डिंग का भी मेरे सामने स्क्रिप्ट है ये यूट्यूब के लिए है, बच्चों के लिए एक स्टोरी है, जिसे मैं रिकॉर्ड करूँगा और इसमें दो तरहा से रिकॉर्डिंग होती है, या तो पहले एनिमेशन बनता है उसके बाद उसके उपर डायलोग्स रिकॉर्ड होते हैं या फिर पहले डायलोग्स रिकॉर्ड होते हैं, उसके बाद उसके उपर एनिमेशन बनता है तो YouTube के case में 99% क्या होता है कि पहले voiceover हम करके भेजते हैं उसके बाद उसके उपर animation बनता है तो अभी जो मेरे सामने story है उसका नाम है Windmill तो ये मैं complete अभी करूँगा इसमें अलग-अलग तरहा के character हैं और उनको अलग-अलग आवाज दूँगा मैं Windmill विशाखा वैलूर गाओं में विनित और विजय नाम के दो दोस्त रहते थे अरे विजय मुझे एक संदे है क्या है? धर्ती गोल क्यों है? हमारी आखें गोल है ना इसलिए धर्ती भी गोल है अरे वाँ तू तो बहुत होशियार है यार विजय जहां कहीं भी रहता है वहाँ विजय ही विजय है ये सब तो ठीक है लास्ट टाइम तुम्हें मार्क्स कम क्यों आई थे? तुमने तो कहा था कि तुम पूरी रात पढ़ते रहे अच्छा वो गलती से मैथ के एक्जाम के दिन साइंस पढ़कर चला गया था इसलिए मार्क्स कम आई थे अच्छा इसलिए शायद तुम्हें कॉलेज से निकाल दिया गया तुम क्या कम हो? पासवाले का पेपर कॉपी करते करते उसका नाम भी कॉपी कर दिया इसलिए कॉलेज ने तुम्हें मार कर निकाल दिया वो सब छोड़ो हम पास के गाउं जाकर बहुत अच्छा बिजनस लगाते हैं और ज्यादा पैसे कमाते हैं अरे ये क्या? घर का फैन बाहर क्यूं है? वो क्या है ना? बाहर घोमने फिरने वाले पक्षियों को गर्मी ज्यादा ना लगे इसलिए अरे तो चुपकर देख पास में इलेक्ट्रिक वायर भी लगे हुए हैं तो क्या हुआ? अरे बुद्धू अगर कोई वायर खराब हो जाए तो उसे रिपेर करने के लिए जो लोग आते हैं ना उनके लिए फैन लगाए हैं अरे वाह! अगर बिदली ना हो और वायर खराब हो गए तो फैन कैसे चलेंगे? वाह! क्या बात कही है! सही में तुम मेरे ही दोस्त हो! ठीक है! वैसे भी ये फैन यहाँ पे बेकार में हैं! क्यो ना हम इन्हें यहाँ से ले चलें? हाँ, लेकर तो चल सकते हैं पर ये बहुत बड़े हैं ना? पहले उपर तो चड़ बागल! विरित उपर चड़ ही रहा था कि इतने में उधर से एक बुढ़ा आदमी उन्हें देख कर कहता है अरे यो गधो! वहाँ क्यों चड़ है हो! वो विंड मिल है! लगता है आटे का मिल है! शायद बूचो तो सही! हाहाहा! तुम लोगों को समझाना मेरे बस की बात नहीं है! पहले नीचे उत्रो! कहीं कोई गिर ना जाए! अरे ये लोग कितने पागल है! बिना स्विच के फैन कैसे लगाए मालूमी नहीं चल रहा है! हाहा! तो ठीक है ना! तुम उपर चड़कर ओफ कर दो ना! देखो! मैं अभी उपर चड़कर ओफ करता हूँ! ये कहकर विनित विंड मिल के पंखे को पकड़ लेता है! और वो भी पंखे के साथ घूमने लगता है! ये भगवाल! कोई इस पंखे का ओफ कराओ! मैं घूम रहा हूँ! अरे! कोई बचाओ! अरे! कोई बचाओ मुझे! अरे! ये उपर क्यों चड़ा है रहे? वो वो क्या है ना कि ये फैन बंद करने के लिए चड़ा था! अरे! उन्हों लाएक कहीं के! ये फैन नहीं है! ये विड मिल है! इससे बिजली बनती है! इतने में विनित उपर से गिरता है! उसे बहुत चोट लगती है! गाउवाले उसे अच्छे से डाट कर घर भेज देते हैं! तो दोस्तों ये था एक यूट्यूब स्टोरी का लाइव सेशन! किसी और दिन, किसी और नई स्टोरी को लेकर आपके सामने फिर से हाजगर होंगे! तब तक के लिए नमस्कार!